माननीय मुख मंत्री जी अब विहार के रागनीत में अब आप परसांगी को गए हैं अब आपके जनता दर्वार में आपके साथ आपके मंत्री भी बैठने के लिए तैयार नहीं है आप भरी जनता दर्वार में आपके मंत्री नहीं आया आपके लिए आपको जनता दर्वार लगाना पराब नमस्कार भारत लाइप देख रहे हैं आप कुड़नी चुनाव हार के बाद राज़त की तरफ से नितीज के खिलाब बयान बाजी होने लगी है अब राज़त तो छोड़ दीजे जनता दल युनाइटिट के मंत्री भी अब नितीज के साथ रहना नहीं जाते दरसल ये चर्चा हो चली है और ये चर्चा किसने की बयान किसने दिया वो बयान हम आपको सुनवाएंगी लेकिन उसके पहले बता दे कि मुक्धमंत्री रितीज कुमार की पार्टी जनता दल युनाइटिट के परदेश कार्यारे में भी जनता दर्बार लगाया जाता है और कहा है कि नितीज कुमार के जनता दर्बार ती तोड़िये उनके पास उनके मंत्री भी लोग नहीं जाना चाहते हैं नितीज के मंत्री भी जनता दर्बार में अब नहीं बैट रहे हैं मतलब साफ है कि नितीज कुमार के मंत्री भी ये जानते हैं कि हमारी वी छवी मुक मुखमंत्री के वज़े से खराब हो रही है अब अर्मीन सिंग ने ये बयान दिया है ये बयान कितना जायज है ये बयान उन्होंने दिया तो आखिर भारतिय अंता पार्टी इस बयान के जरी दर्साना क्या चाहती है ये भी एक बड़ा सवाल है लेकिन भाजपा इस नहीं रहना चाहते हैं उनके मंत्री उनका बहिश कार कर रहे हैं सुनुए अर्विन सिंह के बयानों को जिसके जड़ीये ये सारी चीजस प्रश्ट हो जाए ये आखिर अर्विन सिंह कहना पसंद नहीं कर रहा है आपके बगल में बैठने के लिए आपके मंत्री तैयार नहीं है आगर बिहार में दारू और बालू का अबेध कारोबार इतना बढ़वाते नहीं आप राध पर इतना आप बढ़ावा नहीं देते महिला उत्पीडा नहीं करते हर एक समाज पृणने का काम नहीं करते तो इस तरह का हाल का नहीं होता दुट बेरोजगारों कौ रोजगार दिये रहते तो आपका इस तरह का हाल नहीं होता माननी है मुखमंत्री जी अब बिहार के राजनीत में अब आप परसांगिक हो गए हैं कर दिए चाह के राजने के राजनी है